आपके एक्जाम में आया हुआ कुशन है चलिए पहले सवाल पढ़ लेते हैं फिर कर लेते हैं कहता है Mr. X has occupied three house तीन घर है for his residence यानि कुशन में ये बोलता है तीन घर रखूंगा अपने residence के लिए कहता है फोरवाद परपस आफ टू हाउस गीवन बिलो दो घर तो दिया जा रहा है फाइनेंशल डिटेल थर्ड हाउस नौट अवेलेबल सर तीसरे घर का हमें अवेलेबल नहीं है यानि तीसरे घर का क्या है नहीं है पता हमें कुछ भी नहीं पता यानि इसके पास तीन घर है और तीनों घर को ये self occupied ले रहा है यानि हम house नंबर जो इसका पता नहीं है उसको हम zero मान लेंगे सब कुछ ही zero मान लेंगे जब कुछ नहीं पता तो zero मान लिया जाएगा आगे कहता है सर इसका standard rent दे रहे हैं, municipal valuation दे रहे हैं, fair rent दे रहे हैं, municipal paid दे रहे हैं, insurance premium paid दे रहे हैं यानि जो जानकारी चाहिए वो given है और हम साथ के साथ बता रहे हैं borrowing इसने अपना पहला घर तो खोदी बनाया है, दूसरा घर के लोन पे लेके construction बोथ हाउस completed September 2018 और 2018 में घर भी बन चुका है सर तीन घर फिर से होगे कैसे करेंगे इसका solution बाकि examiner ने सिर्फ आपको confuse किया इसके अंदर, क्या confuse किया सर तीसरे घर का detail दे देते तो आसानी हो जाती जादा चलिए हम एक बार तीनो घर को let out मान ले तीनो घर को let out मान लिया जाए अब सबसे बड़ा सवाल यहाँ पर यही है सर एक घर का तो जिसका detail है वो तो मान लेंगे तीसरे का पता नहीं तो let out में भी 0 मान के खतम करेंगे जब detail ही नहीं दिया examiner ने तो examiner की गलती है भाई ह1 ह2 जो given है और ह3 तीसरा सबसे पहले हमें दे रखा है सीधा MV दे रखा है सर MB कितना है 38,000 और सर 60,000 यह 0 है फियर रेंट है क्या question में बिल्कुल है फियर रेंट कितने का है कितने का सर 45,000 65,000 0 नहीं पता सर SR ले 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 थे SR दे रखा है बिल्कुल 34,000 50,000 0 हमने कहा सबसे पहले 0 तो नहीं होगा इसे dash डाल देते हैं हमने कहा expected rent तीनों को let out मान रहे है इसको भी let out इसको भी let out इसको भी let out थोड़ा जल्दी हो जाएगा तो इन दोनों में से higher 45 तो यह आ गया इन दोनों में से higher और lower सर यह तो 0 ही रहा यही क्या बन जाएगा जी यह भी 34 और 50,000 माइनस में क्या करें MT सर MT दे रखा है municipal tax paid 4,000 और तो हमने 4,000 और 7,000 यह तो 0 है यह माइनस करने के बाद हमें result आएगा NA V तो 34,000 और सर यह 10 नंबर में सवाल आया हुआ है ऐसा मस समझना सर ऐसा ही practice कर रहा है हम exam वाले सवाल करेंगे अब सारे इसके बाद सर माइनस 24 अब कुछ बच्चों का सवाल हो सकता है सर इसका क्या करना इसको तो यूज कर लिया यूज कर लिया यूज कर लिया इसका क्या करें कुछ नहीं करना insurance premium paid वगेरा हो unnecessary के कुछ भी खर्चे गीवन हो उन सभी के बदले 24 ए मिलता तो है मैं तो सर यह 12,000 43,000 का 30% 43,000 का 30% फटा फट निकाल लिया calculator पे 12,000 क्या इसका 30% ठीक है इसका अच्छा इसका 9,000 होगा इसका सर 9,000 होगा और यह 0 है ऐसे ही minus क्या करेंगे सर 24 24B के लिए interest का calculation स्रिफ घर दो बनाया इसने तो चलिए सर सबसे main काम जो हमने last class में सीखा था उसका काम करने का time आ गया है यह हमारा line है और जो loan लिया है ना वो loan लिया है हमने 1 जून 17 को 1 जून यानि सर 1 छे 2017 कहता है repayment loan 30 जून 2020 को किया है 36 2020 को इस तारिक पे मेरे पास कोई करजा ही नहीं था करजा खतम इस तारिक पे इस तारिक पे करजा लिया और इस तारिक पे loan का repayment हो गया अब घर कहता है दोनों घर बनके तयार हुआ September 18 में यानि September 18 की बात करें तो ये वाला साल खतम हो जाएगा हमारा 31 तीन 18 में ये वाला साल खतम हो गया यहां पे 31 तीन 18 में उसके बाद सर हमारा नया साल स्टार्ट होगा एक चार 18 और ये साल खतम होगा हमारा 31 तीन यानि इस साल के अंदर हमारा घर बनके सर तयार हो गया इस साल में हमारा घर बनके तयार हो गया ये वाला साथ है तो इस साल में तो मैंने जब income tax return फाइल किया होगा उसका benefit तो ले चुका होगा मैं क्योंकि उस साल मैंने ऐसे थोड़ी बोला होगा कि मेरा घर भले ही बोला गया question में कि 30 September यानि कहीं बीच में बना है सर कहीं भी बना हो return जब आपने फाइल किया होगा तो इस साल का benefit ले लिया होगा तो PCP तो इस से पहले वाला है तो pre construction अगर period मैं पूछू प्री construction period तो यहां से लेके यहां तक जो कि कितने महिने बनते हैं सर 10 महिने कितने महिने हैं काउंट कर ये जून जुलाई अगस सेप्टेंबर अक्टूबर नॉवंबर दिसमबर जनवरी फरवरी मार्च कितने महिने हो गए 10 महिने इस 10 महिने का benefit मुझे 18 से कहां तक benefit मिल सकता है ये भी मैं आपको बता दू सर इसका benefit मिल सकता है हमें आगे तक मैं यहां लिख रहा हूँ कहां तक मिल सकता है 18, 19 19, 20 20, 21 21, 22 और 22 इवन दो मेरे पास interest जो है repayment loan का 20 में हो गया लेकिन फिर भी हम 20, 21 और 21, 22 के अंदर जो 5 साल है वहाँ पर 5% लेंगे date बगएर देख लेना वह गलत लिख दिया मैंने 20, 19, 20 के 20, 21 और 21, 22 और 22, 23 ठीक है तो सर PCP का ब्याज अगर निकालना हो तो कैसे निकालेंगे सर 60,000 गुना में 8 बटे में 100 और कितने महीने के लिए 10 बटे में 12 और कितने महीने जाएगा 5 सर क्या आता है इसका रिजल्ट कितने सर यह 800 आगया pre-construction period हमें सवाल सॉल्व करके दिखाना है assessment year 21 देखो assessment year 21 का मतलब होता है कि आपको 1, 3 या 1, 4, 2, 0 21, 21 है तो 20 से लेके 31, 3, 2, 0 21 तक यानि 20 और 21 का बनाना है और हमने loan का repayment 20 में ही कर दिया है इसका मतलब अगर मैं current year का जिस साल का मैं loan बना रहा हूँ interest वो ये वाला साल है मान लो और loan इस rate पे क्या मुझे बताईए 1, 4 पे मेरे पास 2,000 19 में मेरे पास loan 1, 4, 2020 में मेरे पास loan है या नहीं है मुझे बता देजिए है loan लेकिन question ने साफ साफ कहा है कि हमने इसका repayment कब कर दिया कब कर दिया 36 2000 क्या इस date के बाद मेरे पास loan है तो current year में मैं सिर्फ यहां से यहां तक का ब्याज ही निकालूँगा और यहां से यहां तक का ब्याज कितने मेने हो जाता है April, May और June पूरा तीन महिने तो तीन महिने का ब्याज निकलेगा सर किस पे 60,000 पे इंटू में 3 बाई 12 इंटू 8 बाई बताईए क्या आता है कितने सर यहां गया 1200 तो यहां पे 24B जो मिलेगा डिड़क्शन के लिए 24B जो डिड़क्शन के लिए मिलेगा सर इस वाले पहले वाले लाईन में तो ही नहीं दूसरे घर के लिए लिया गया था तो क्या होगा 800 और प्लस 1200 कितने होंगे और तीसरे घर का पता नहीं यह हो गया हमारा सभी को let out मान लिया यहां minus कर दें तो सर यह कितना आएगा यह कितना आजाएगा बताओ क्या अठारा से अठारा से उन्निस का अब बच्चों का कहना है कि सर अठारा से उन्निस का रिटन फाइल होगया तब ले लिया होगा हमें तो बीस और इकिस का बताना है नहीं आप देखो यहां पर year क्या आता है सर मैंने बताया ना अठारा से उन्निस रिटन फाइल होगया ले लिया होगा उन्निस से बीस रिटन फाइल करके ले लिया होगा 20-21 का हम कर रहे हैं तो 20-21 का return up file कर रहे हैं तो ले लेंगे जब 21-22 आएगा तो सिर्फ और सिर्फ 800 का ही benefit मिलेगा क्योंकि current year वाला interest मिलने वाला है नहीं क्योंकि वो हमारा payment हो चुका है समझे बात हम तो चलिए सर इसको minus करके बताईए क्या आता है यह तो 0 यह है क्या है 28 एक सो पॉजिटिव पॉजिटिव दोनों आ गया अब सवाल है कि एक बार हम तीनों को अगर self occupied माने चलिए मैं थोड़ा यहीं करके दिखाता हूँ अगर मैं तीनों में self occupied मान लूँ इनकेस तीनों घर self occupied हो तो सर H1 की income पता ही कितनी आएगी 0 सर H2 की income कितनी आएगी सर 2000 माइनस का और H3 का income क्या आएगा 0 पहले तो यह आप agree करते हैं नहीं करतें self occupied डारेक्ट निकाल लिया मैंने तीनों घर को self occupied यही कहा रहा था थोड़ा सा easy process हो जाता है कि हम पहले पूरा लिख ले भया पूरा let out मान लिया फिर self occupied उसके बाद क्या करना है सबके income जोड़ जोड़ के combination में बताने हमें ज्यादा लाइने खीचने नहीं पड़ेगा अब हमें क्या करना है सर एक बार इन दोनों को self occupied इसको let out एक बार इन दोनों को self occupied इसको let out एक बार इन दोनों को self occupied इसको let out जो combination पहले बनाया था वो बनाएंगे तो चलिए सर यहीं बनाने की कोशिस करते हैं और थोड़ा सा स्मॉल करते हैं इसको ध्यान दीजिए यह तो हो गया यह when all house let out self occupied अब देखिए हम क्या करें h1 ले ले और h2 को ले ले क्या so और h3 को ले ले क्या let out sir ऐसे situation में क्या आएगा h1 h2 तो यह दोनों जोड के आएगा minus और h3 क्या आएगा zero that is answer पहले का देखिए दूसरा situation क्या बन सकता है sir h2 plus h3 so मान लो और plus h1 को मान लो lo sir h2 और h3 so मानोगे तो h2 और h3 तो कितना आएगा 2000 और plus आपने क्या करा h1 को let out मान लिया तो h1 को अगर आप let out मानते हैं तो कितना आ जाएगा है h1 देखो 21,000 let out होगा तो 21,000 आएगा ना positive का 19,000 same situation number 3 मान लेते हैं कुछ बच्चों को अगर नहीं देख रहा तो उपर कर देते हैं same situation number 3 क्या होगा h1 को और plus h3 को so मान लेते हैं और plus h2 को क्या मान ले hello h1 और 3 self occupied 1 और 3 self occupied मतलब 0 और h2 को आपने माना तो 28,000 28,100 that is आपका answer आगे 28,000 तो sir कौन से वाला option best है 1, 2 या 3 तो जवाब है sir हमारा first option best माना जाएगा sir क्यों first option क्यों best माना जाएगा इसलिए क्योंकि सबसे कम है तो हमारा answer ये वाला ठीक माना जाएगा कौन सा sir ये answer हमारा ठीक है समझ में आया आपको बात यहाँ पर assumption देंगे note के house number 3 का detail अवेलेबल नहीं है इसलिए all things zero मान के हमने कर लिया देखिये कोई दिक्कत इसी को मैं कह रहा था कि पिछले वाले सवाल को भी ऐसे करता न तो देखो self occupied वाला तो हम पटाफट से निकाल लेते interest negative करके let out वाला एक बार मेनत हो तब फिर ये line खिशते तो जल्दी आजाता अगर मैं इसको फिर से तीन कॉलम में करू तो ये फिर से एक और पेज पे जाएगा एक और table बनना है फिर उसके बाद एक और table बनेगा तो solve गा तो वो आपके उपर depend करता है कैसे करना चाहते है sir h2 2000 कैसे आया h2 2000 कैसे आया बच्चों को doubt है h2 2000 जो आया मैं bracket में लिखना हूँ sir 800 रुपे pre construction period का ब्याज और 1200 रुपे current year का ब्याज total ब्याज जो minus करना allowed है वो है हमारा ये जो कि हमारा इस वाले घर के लिए मिलेगा सरफ क्योंकि 1 के लिए है नहीं 2 के लिए है नहीं clear जो प्याज जो आपके लिए है